स्कूल से आया तो मैंने पीपर फार्म में इन जानवरों से सीखा है और जौला से मैंने क्या सीखा है वो मैं आपको बताता हूँ पर पहले शाहिन ही आपको इसकी कहानी बताएगी जौला हमारे थ्री मिलर गैंग में से एक है यह सभी की चहीती है, यहां तक की बच्चे भी इसके फैन्स है और यह खुद भी बहुत खुश मिजाज बच्ची है लेकिन हमेशा से ऐसा नहीं था एकरोष शिवराज जी का हमें कॉल आया जिन्होंने हमें एक ऐसे पपी के बार में बताया जिसका आक्सिडेंट हो गया था मैं ट्रेवल कर रहा था जवाला जी की तरफ और रोड साइट पर इंजर्ट था उसका है एक दो लोकल लोग वहां खड़े थे विशाद इसकी हल्प कर रहे थे मुझे लगा किसी गाड़ी या किसी वेहिकल न इसको हिट किया था और इसकी एक जो फ्रंट की लेग थी वह बुरी दर से इंजर्ट बिल्कुर लटकी हुई थी उसकी आगे की दोलों टांगे बुरी तरह से जखमी थी हमारी टीम से उसकी हालत देखी नहीं जारी थी हमारे याँ जब भी कोई आनिमल्स ऐसी हालत में आते तो वो बहुत डरे होते हैं बहुत चुलाते हैं लेकिन इस पपी की आँखों में ना तो हमें डर दिख रहा था और ना ही एक बार भी दर्द से चुलाई थी लेकिन जो देख रहा था वो था उसका धहरे और उसकी आँखों की चमक उसकी आँखों की इसी चमक को देखके हमने उसका नाम जवाला रग दिया और इत्तिफाक ये था कि ये जवाला जी नाम की ही जगा से आई थी एक्सिडेंट की वज़ा से उसके एक टांग तो इतनी डामेज थी कि हमें उसे अमपुटेट करना पड़ा लेकिन एक टांग हो देने के बावजूद भी वो इतनी आक्टिव थी जैसे कुछ हुआ ही ना हूँ बागी डॉक्स के साथ भी उसको घुलने मिलने में जादा समय नहीं लगा और जल्दी सबकी दोस्त मिली हमने ज्वाला को अपनी वेबसाइट पे भी लिस्ट कर दिया था क्योंकि वो एडॉप्ट होने के लिए बिलकुल रेडी थी लेकिन उससे पहले ही ज्वाला की लाइफ में एक और परिशानी आ गई सरदियां आ गई थी और उन दिनों बहुत सारे पपीज पार्वो की चपेट में आके दम तोड़ रहे थे फार्म पे भी हमारे पास जो पपीज से उन्हें हम पार्वो से बचानी की कोशिश में जुटे थे लेकिन सारे precautions लेने के बावजूद भी ज्वाला पार्वो positive ने किली हमने ज्वाला को बचाने के लिए उसे isolation में रखने का फैसला किया आइसोलेशन के समय उसे एक क्रेट में रहना पड़ रहा था लेकिन फिर भी वो हमेशा शान्त रहती थी और हमने उसे कभी भी क्रेट से बाहर निकनले के लिए चिलाते हुए नहीं देखा पारवो भी उसके जीने की चाहके आगे नाकाम रह गया और वो कुछी दिनों में ठीक हो गई ज्वाला में ये जो ठहराव है वो शायद ही इस एज के पपीज में देखने को मिलता है और यही ठहराव बहुत से लोगों को इंस्पायर भी कर रहा है तो ज्वाला से जो मैंने सीखाना वो ही है कि भई हम चाहे जितना मर्जी संभल के चलें जिंदगी में हमें कभी ना कभी दूसरों की गलतियों को खन्याजा भूगतना ही पड़ता है क्योंकि दूसरों पर हमारा कोई कंट्रोल नहीं है हमारा कंट्रोल सिर्फ अपने एडिचूट को है हमारा एडिचूट ही निर्धारित करता है कि हम हालात से कैसे निप्टेंगे कैसे निकलेंगे अब देखिए ना हम दुनिया भर के काटे तो साफ नहीं कर सकते और हम दर से दूता बहन के तो निकल ही सकते हैं